कर रहे हैं एंडिया आरेफ के दीजी ने कहा कि अभी तक 11 लोगों को को मलबे से जिन्दा निकाल जाए चुकवा है नेपाल के काटवानु वैली के विभिन अस्थानों पर हमारा सर्चन रेस्क्यों ऑपरिशन्स चल रहा है पिछले दो निनों से हम लोगों ने इक गया रहा है लोगों को जिन्दा निकाला है मलबे से और उनहतर लोगों की डेट बाड़ी से हमने निकाल ली है और ये ऑपरिशन्स पेशले बहतर घंटे से चल रहा है हमारे जवान जो हैं दिन रात मेहनत करेंके और इन शवों को और इन जिन्दा लोगों को निकाल रहे हैं और प्रती दिन नेपाल आर्मी की मदद से वो हमें बताते हैं कि कहां जाना है और उन अस्थानों पर उन महलों पर हम जाते हैं और जहां हैं स्ट्रक्ट्चर्स को लाप्स कर गये हैं उन में हमारी टीम इंडिया एलिफ की टीम जो हैं सर्च करती है और रिस्क क्यों करके उन लोगों को निकाले लिए कर प्रतास कर रही हैं